राधे राधे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं, आई होप आप भी अच्छे होंगे। तो काजल मन के व्लॉग्स में आपका स्वागत है। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टाइम से आता रहे। और जैसे कि आप लोगों ने देखा, मैं कल मैजिक शो में गई थी सम्राट जी के और वहाँ पर उन्होंने जैसे मेरा वेलकम किया, मुझे सम्मानित किया, उसके लिए उनका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद जी। और मैं बहुत आभारी हूँ उनकी कि उन्होंने मुझे इतना सम्मान दिया। और जैसे आपने देखा था ना, उन्होंने मुझे ये हार डाला था, तो ये एक मामूली सा कोई हार नहीं है, ये एक जीत है जो मैंने मतलब हासिल की है। क्योंकि ये चीज़ हम मांग कर नहीं किसी से ले सकते, ये चीज़ हम सिर्फ, ये माला वाली बात तो मैंने आपको बता ही दी। और उसके साथ साथ उन्होंने मुझे जो ये वीआईपी एंट्री दी है, देखिए, ये भी कोई मेरे लिए कम की बात नहीं है, ये भी हर किसी को नहीं मिलती। और ये उनका कार्ड है जी, देख लीजिए, शायद मैंने उल्टा पकड़ा हुआ है, तो ऐसे देख लीजिए। तो इसके लिए भी उनका बहुत बहुत धन्यवाद है जी। मैंने सोचा भी नहीं था कि मुझे ये सब वहाँ पर मिलेगा या मेरे साथ ऐसा होगा। मैं तो सिर्फ उनसे अपने यहाँ के बारे में सॉरी फील करने गई थी, लेकिन उन्होंने बहुत ही ज़्यादा अच्छा मेरा वेलकम किया, स्वागत किया। सॉरी गाइस, बीच में एक कॉल आ गई थी इसलिए। और <coughs> बस जी, मैं आप लोगों से भी यही कहूँगी कि आप लोग वहाँ पर जाएं और उनका शो देखें, क्योंकि वो यहाँ पर संडे तक ही है और उसके बाद फिर उनका शो जो है छछरौली में होगा। तो प्लीज़ मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं वहाँ पर जाएं। और हाँ, कुछ लोग मेरे से पूछ रहे थे कि आप ये जो वीआईपी एंट्री का शो है ये आप कब और कब जाने वाले हो देखने। तो मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि मैं ये शो जो है कल देखूँगी जाकर, और मैं चार बजे वाले शो में जाऊँगी। तो जिसने भी मुझसे मिलना है वो वहाँ पर आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं। और तो ठीक है जी, मैंने आपको बता दिया है कि मैं इस एंट्री पर कल जा रही हूँ, और इस एंट्री पर जो मेरे साथ दो और जाएंगे वो भी फाइनल हो चुके हैं। और कल वैसे मैं यहाँ से पंद्रह जनों को लेके जा रही हूँ, मतलब कि वो अपने उस पे जाएंगे, लेकिन जो दो एक्स्ट्रा हैं वो मेरे इस एंट्री पर जाएंगे मेरे साथ, यानी कि समथिंग पंद्रह जने तो हो ही जाएंगे जो शो देखने जा रहे हैं। तो आप सब भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या। और फ्रेंड्स, मेरी ये जो मैंने फेसबुक पर और अपने इंस्टा, मतलब अपने हर एक अकाउंट पर मैंने ये कल वाली पोस्ट की हुई है, तो इसमें ना <coughs> मेरे काफ़ी फ्रेंड्स के मैसेज आ रहे थे, वो बोल रहे हैं कि ये जो जादूगर हैं ये बहुत बड़े जादूगर हैं, बहुत अच्छे कलाकार हैं ये।
और आपने इनके साथ पिक भी ली है, वीडियो भी बनी है, भाई आप लक्की हो। तो भाई ये बहुत अच्छे इंसान हैं। तो हाँ जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो जी। मैं तो इनसे पर्सनली भी मिली हूँ। शो में तो चलो मैं इनसे मिली मिली हूँ, लेकिन मैं इनसे बैक स्टेज भी कल मेरी मुलाकात हुई है, मेरी बातचीत हुई है इनसे। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं और हस्बैंड वाइफ दोनों हैं, जो इनके साथ शो में लेडीज़ होती हैं, वो इनकी वाइफ हैं। और ये दोनों ही बहुत ही अच्छे हैं। मेरी इनसे कल आई थिंक दस पंद्रह मिनट बातचीत हुई है। शो शुरू होने से पहले मैं इनसे मिली थी बैक स्टेज। तो नाइस पर्सन है जी बहुत। और मैंने इनका नाम बहुत सुना था कि जादूगर सम्राट हैं, लेकिन मैंने कभी इनका शो नहीं देखा था। और मैंने फ़र्स्ट टाइम इनका शो भी देखा है और मैं इनसे मिली भी हूँ। तो मुझे बहुत बहुत नाइस अच्छे इंसान लगे ये। और तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि हमारे गाँव में ये मौका मिला है। और टिकट भी इन्होंने कोई ज़्यादा नहीं रखी हुई यहाँ पर, ओनली सौ रुपये है। और दो से ढाई घंटे का शो दिखाते हैं और एकदम मस्त सुपर डुपर शो दिखाते हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और इनका शो देखें, क्योंकि ये अब यहाँ पर सिर्फ संडे तक ही हैं। संडे के बाद ये यहाँ से चेकआउट कर जाएंगे और फिर इनका शो जो है छछरौली में होगा। ऐसा उन्होंने कल जब हम बातचीत कर रहे थे तो शंकरा जी ने मुझे बताया था। और मैं उनका एक बार फिर से अपने विलेज में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ जी आपका। तो फ्रेंड्स, कल शो में मैं और अंश ही गए थे, मेरे हस्बैंड नहीं गए थे, उनको कुछ काम था इसलिए वो नहीं गए थे। तो उन्होंने हमें बोला था कि तुम चले जाना। तो जिस टाइम मैं रात को घर आई और अंश ने वीडियोस वगैरह दिखाई घर में मेरे हस्बैंड को, मेरी सासू माँ को, तो वो दोनों बहुत ही ज़्यादा खुश हुए। काफ़ी उन्होंने प्राउड फील किया कि बहुत अच्छा लगा। तो फिर मैंने उनको बोला कि मैं ऐसे ही, अगर मेरी ज़िंदगी रही तो मैं ऐसे ही आपका जो नाम है उसको कभी ख़राब नहीं होने दूँगी।